हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज हम बनाने जा रहे हैं til ki barfi, जो हम milk maid में बनाएंगे। उसके लिए हमें जो सामग्री चाहिए वो है आधा कटोरी milk maid है, आधा कटोरी से थोड़ा ज़्यादा है, ग्राम्स में एम एल में देखते हैं तो ये दो सौ एम एल होगा। और एक कटोरी तिल है, ग्राम्स में नापते हैं तो दो सौ ग्राम तिल है। एक बड़ा चम्मच powder sugar लिए, बुरा शक्कर कि तिल और मिल्क, वैसे तो milk maid मीठा होता है लेकिन फिर भी तिल में जब हम डालेंगे तो प्रॉपर बराबर मीठा नहीं होगा, तो इसलिए हमने एक बड़ा चम्मच इसमें बुरा शक्कर डाली है ताकि हमारी til ki barfi मीठी हो जाए अच्छे से। और चौथाई चम्मच इलायची पाउडर है, थोड़ा घी है तिल की बर्फ़ी जमाते समय लगाने के लिए, और पिस्ता बादाम बर्फ़ी पे ऊपर लगाने के लिए। अब हम सबसे पहले तिल को एक कढ़ाई में डाल करके और थोड़ा भूनेंगे। तिल को कढ़ाई में डाल करके और हम चटकने तक या पाँच मिनट इसको भून लेंगे। ज़्यादा लाल नहीं करनी है कि भाई हमें ब्राउन भूननी है, सिर्फ पाँच मिनट भूननी है इसको। तिल के जैसे चटकने की आवाज़ आती है तो हम इसको भूनना बंद कर देंगे और लगातार चलाते हुए हम इन तिलों को भूनेंगे। ये तिल हमारे चटकने लग गए हैं और अब हम गैस को एकदम स्लो करके और दो मिनट धीमी आंच में इनको भून लेंगे। अब हम गैस को कम कर लेते हैं। देखिए चटकने की आवाज़ आ रही है, तिल हमारे चटकने लग गए। और अब हम गैस को कम करके और दो मिनट और भूनेंगे। हमें इन्हें भूनते हुए चार मिनट हो गई है, तिलों का रंग बदल गया है और ये भून गए हैं। इनको अगर हम ऐसे हाथ से कर मसल के देखते हैं तो ये फूटने, हाथ से फूट चूरा होने लग गया इनका मस, मसलने पर, और ये हमारे भून गए हैं। अब हम गैस बंद कर देंगे और पाँच मिनट तिल को ठंडा होने देंगे। ये तिल को हमने दूसरे बर्तन में कढ़ाई में से निकाल के और ठंडा कर लिया। ये ठंडा हो गया। अब हम इसे जार में डाल करके और पीस लेंगे। ये हमारे तिल हमने पीस लिए, ज़्यादा बारीक भी नहीं करे और ज़्यादा मोटे भी नहीं रखे, हमने हल्का सा इन तीनों तिलों को पीस लिया। अब हम इन्हें वापस बर्तन में निकाल लेंगे। वापस हमने इन तिलों को बर्तन में निकाल लिया। अब हम इसमें ये powder sugar, इलायची डाल करके और अच्छे से मिक्स कर देंगे।
अब हम इसे milk maid डाल करके और हाथ से ही मिक्स करेंगे ताकि हमें जमाने का सही कंसिस्टेंसी पता लगे कि हमें कैसे जमाना है, इसलिए हम हाथ से ही मिक्स करेंगे। इसमें milk maid अच्छे से मिक्स हो गया। थोड़ा हाथ पे घी लगा लेंगे हम और इसको इस पे चारों तरफ घी लगा देंगे। अब हम जिस बर्तन में हमें इसे जमाना है हम उस बर्तन पे थोड़ा घी लगाएंगे और इसको इसमें प्लेट में जमा लेंगे। इसे हमने प्लेट में अच्छे से चारों तरफ से दबा दबा के सेट कर दिया और अब हम इस पर थोड़ी बादाम और पिस्ते की कतरन डालेंगे और उसे भी दबा देंगे और इसे आधा एक घंटा थोड़ा जमने के लिए, सेट होने के लिए रख देंगे। उसके बाद में हम इसके पीसेस काट लेंगे। एक घंटा हो गया है और ये हमारी तिल की बर्फ़ी जम करके तैयार है। अब हम इसे पीसेस में काट लेंगे। इसे हमने चौकोर पीसेस में काट लिए हैं और अब हम निकाल करके और एक प्लेट में रख लेंगे। ये देखिए बहुत अच्छी जमी है, इन्हें हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। और सबसे बड़ी बात कि तिल की बर्फ़ी टेस्टी भी आई है और ज़्यादा हमें मेहनत भी नहीं लगी। हम इसमें मावा डाल के भी बना सकते हैं। मैंने इसमें milk maid डाला है और बहुत इजी है बनाना इन्हें। हम कभी भी इन्हें बना करके खा सकते हैं। ये तिल की बर्फ़ी बहुत अच्छी बनी है और बहुत आसानी से बनी है, हमें ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगी। आप ये ज़रूर बनाइए, खाइए और अपने अनुभव मेरे साथ मेरे चैनल पे शेयर कीजिए। और मेरे चैनल को अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए और अपने लाइक कमेंट भी मेरे साथ शेयर कीजिए। Thank you.